नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी तीन चीजों के बारे में बताऊंगी जिसका प्रयोग आप यदि करते हैं हमारे द्वारा बताई गई विधि से तो आपके शरीर की अनेक बीमारियां दूर हो जाएंगी। यदि आपको जोड़ों का दर्द रहता है, घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, वो दर्द आपका खत्म हो जाएगा। दोस्तों, तीनों चीजों में से पहली चीज है अलसी। अलसी कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। ये छोटे छोटे बीज देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। दोस्तों, जितने ये देखने में सुंदर लगते हैं उससे कहीं ज्यादा ये गुणकारी बीज हैं। दोस्तों, हमें हार्ट की कोई भी बीमारी हो उसमें हम इसका प्रयोग कर सकते हैं और हार्ट की सभी बीमारियों को ये खत्म कर सकती है। दोस्तों, ये गुणों से भरपूर होती है। ब्लड cholesterol को कंट्रोल कर सकते हैं आप अलसी के बीजों का सेवन करके। आप इसका सेवन करके अपने शरीर के बैड cholesterol को रिमूव कर सकते हैं और अच्छे cholesterol को बढ़ा सकते हैं। pachan shakti को ये बेहतर बनाती है। अलसी का अगर हम नियमित रूप से सेवन करें तो हमारी जो pachan shakti है वो काफी इम्प्रूव होती है, हमारा डाइजेशन बेहतर बनता है। दोस्तों, त्वचा के लिए काफी फायदेमंद है। आपको स्किन की कोई भी प्रॉब्लम है, झुर्रियां हैं, मुहासे हैं, उन सब को ये कंट्रोल कर देगा। ध्यान रहे दोस्तों, जिन लोगों की प्रकृति गर्म रहती है, यानी जिनके पेट में गर्मी सी बनी रहती है, वो इसका कम ही मात्रा में सेवन करें, क्योंकि अलसी काफी गर्म होती है, इसलिए वो अपनी गर्मी को ना बढ़ाएं। जिन लोगों के शरीर की प्रकृति गर्म है, इसलिए वो लिमिट मात्रा में इसका प्रयोग करें। लास्ट में हम बताएंगे कि आपने इन तीनों औषधियों का सेवन कैसे करना है। दोस्तों, दूसरी औषधि हमारे पास है kalonji. kalonji कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। ये आमतौर पर सब्जी में यूज की जाती है या अचार बनाने में इसका यूज किया जाता है। और दोस्तों, kalonji बेहद फायदेमंद औषधि है। इसमें फैटी एसिड होता है, विटामिन और खनिज की मात्रा भरपूर होती है, जो आपको फायदे ही फायदे देती है। diabetes और किडनी से जुड़ी समस्याओं में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। diabetes को ये कंट्रोल में ला देता है। और दोस्तों, जिन लोगों को motapa बना हुआ है, मोटापे को कंट्रोल करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। asthma की समस्या में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। याददाश्त को बढ़ाने में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, जिन लोगों को कैंसर का खतरा बना हुआ है, कैंसर के खतरे को भी ये कम कर देती है। सूजन को ये कम करने में काफी हेल्प करती है। शरीर में कहीं पर भी आपको सूजन हो गई है, जोड़ों में सूजन हो गई है, घुटनों में सूजन रहती है, उन सब में आप इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, वैसे तो कहा जाता है कि मौत को छोड़कर kalonji सभी बीमारियों का नाश कर देती है। kalonji को आप अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। दोस्तों, लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इन सारी चीजों का आपने इस्तेमाल कैसे करना है और कितने दिन करना है। अब हमारे पास तीसरी चीज है methi dana. मेथी काफी फायदेमंद औषधि है। मेथी भी, मेथी का प्रयोग भी दोस्तों अचार में भी किया जाता है और सब्जियां बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। मेथी दोस्तों जोड़ों के दर्द को रिमूव करने की एक गुणकारी औषधि है। जिन लोगों को जोड़ों का दर्द रहता है, वात पित कफ से जुड़ा कोई भी रोग है, उसको ये खत्म कर देती है। मेथी बहुत ही गुणकारी औषधि है। हरी मेथी भी खा सकते हैं दोस्तों और methi dana भी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं मेथी दाने की बात कर रही हूँ, आपने लेना है methi dana. दोस्तों यदि आपको बालों के झड़ने की समस्या है, बाल समय से पहले सफेद हो चुके हैं, तब आप मेथी का प्रयोग कर सकते हैं। कान के बहने पर भी आप मेथी का प्रयोग कर सकते हैं। कान का बहना रुक जाएगा यदि आप मेथी का प्रयोग करते हैं। मेथी के सेवन से दोस्तों आपका हार्ट भी स्वस्थ रहेगा, आपका cholesterol नहीं बढ़ेगा, दिल की कोई भी बीमारी आपको नहीं होंगी। यहाँ तक कि दोस्तों हार्ट में यदि आपके ब्लॉकेज बनी है, ब्लॉकेज को रिमूव कर देती है मेथी। pet ke rogo में ये काफी लाभकारी है। दोस्तों पेट से जुड़ा कोई भी रोग है, कब्ज है, आपको पेट में दर्द रहता है, acidity बनती है, उन सब में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। मेथी के सेवन से आपकी कब्ज हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। कुल मिलाकर जो मेथी है वो आपके शरीर के लिए बेहतर काम करती है। तो ये तीनों औषधियां आपके लिए काफी फायदेमंद होगी, पाचन तंत्र को दुरुस्त बना देंगी। तीनों औषधियां मिलकर शरीर की तमाम बीमारियों को दूर कर देती हैं। दोस्तों अब आपको बताते हैं कि आपने इन तीनों औषधियों का सेवन कैसे करना है। आपने तीनों चीजों का दोस्तों आधा आधा चम्मच लेना है। आधा चम्मच आप अलसी के बीजों का ले, आधा चम्मच आप kalonji का ले और आधा चम्मच आप methi dana ले। तीनों को आपने रात को कांच के गिलास में भिगोकर रख देना है और सुबह उठकर खाली पेट आपने इसका सेवन करना है। आप इसको छान लीजिए, इसका पानी आपने जरूर सेवन करना है। हो सके तो तीनों चीजों को ऐसे ही चबा चबा कर भी खा सकते हैं। दोस्तों यदि आप इन तीनों चीजों का सेवन करते हैं तो मैंने जो बीमारियां पहले आपको बताई वो सारी आपके शरीर से बाहर हो जाएंगी। आपका शरीर हेल्दी और स्वस्थ बनेगा, जोड़ों का दर्द आपको कभी नहीं होगा, हार्ट की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। diabetes में भी आप काफी राहत महसूस करेंगे इन तीनों चीजों के प्रयोग से। तो दोस्तों यदि आपको भी ये सारी बीमारियां हैं तो सारी बीमारियों को कंट्रोल करने के लिए आप आज से ही तीनों चीजों का सेवन शुरू करें। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।